पुलिस ने स्वंबार को मिठन पूरा थाना च्छेतर में तीन साल की बच्ची मिष्टी हंत्या कांड का खुलासा कर दिया सनिबार को मिष्टी की हंत्या उसकी मां काजल नहीं की थी काजल अपने प्रेमी के साथ रहना चाहती थी प्रेमी भी उसके साथ रहना चाहता था पर वो मिश्टी के साथ नहीं रखना चाहता था काजल ने प्रेमी के साथ रहने के लिए अपनी बेटी का कत्र कर दिया पुलिस ने प्रेमी के घर से काजल को गिरबतार कर लिया है CTSP और धेश सरोज दिख्षित ने बताया कि यारोपी महिला ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है काजल अक्सर क्राइम पेट्रॉल देखा करती थी काजल ने इस सिरियल के एक दो एपिसोड में हत्या कर सब ट्रॉली बैग में फेकने के तरीकों को देखा था इसी से प्रेरित होकर उसने बेटी की चाकू से गला काट कर हत्या की इसके बाद सब को ट्रॉली बैग में पैक कर घर की छट पर गई काजल ने छट से ट्रॉली बैग को घर के पीछे फेक दिया था साच्छे मिटाने के लिए काजल ने च्छत और अपने कमरे को अच्छे से धो दिया था इसके बाद वो घर से भाग गई थी पर FASL की टीम ने घर से कई सबूत बरामत किया और यह असपस्ट हो गया की काजल ने ही हत्या की है काजल का फोन सुक्रबार साम से ही बन था पोलिस ने महिला के मोवाईल को फोन को सरविलास पर रखा था उसका आखडी लोकेशन रामपूर हरी धाना च्छेतर के सीतामधी रोड में ट्रेस किया गया था यही पर काजल का प्रेमी रहता था सीटीयस की अब्धे सरोज दिख्षित ने बताया की हत्या में प्रेमी सामिल नहीं था बच्ची के पिताम मनोज कुमार गया के चाकंद बजार के रहने वाले हैं 2019 में काजल कुमारी से मनोज की साधी हूँ थी मनोज कुमार पत्नी काजल कुमारी और बेटी मिष्टी के साथ किराय के मकान में रहते थे यही पर काजल का भाई भी रहता था मनोज कुमार गो सालाचो के पास एक मिठाई फैक्टरी में हलुआई का काम करते हैं मिष्टी दमपत्ती की इकलोती संतान थी बीते सनिबार को मिठनपूरा थाना के रामबाग इस्तित जान की बलब सास्त्री लेड में घर के पीछे सनिबार को दो पहर लाल ट्रॉली बैग में बंद तिन साल की मासून मिष्टी कुमारी का सब मिला था मृत बच्ची की गर्दन और बेट सहीच सरीर के अन्य जगों पर जखम के निसान मिले थे रभीबार को सीटी एसप्य अवधेश सरोज दिख्षित ने कमने से लेकर जिस जगह मिष्टी का सब सूट केस में मिला था वहां तक बारीकी से जाज की पोलिस किम ने कमने से खूल लगे कपरे और बेट सिच सहीच कई अन्य समान भी जब किया था किया गया और एक साइटी का गठन किया गया जिसमें एसाचो मिठन पुरा इसको लीड कर रहे थे कर दो पूला की जो तीन साल की बच्ची थी नोस का मुडर उसी गर में किया गय और इसका वंलों कर नहीं आगे अनुशंदान किया तो म लो के दौरा जो जो बच्ची की महा है उसके मों के दरा गिरफ्तारी की कई है और इसने कांड में अपनी शनलिप सी़ईकार की और बताया है कि ये एक व्यक्ती रावपुरारी थाना थाना नंतर का देख गाउँ वहाँ पर एक व्यक्ती है उनसे प्रेम प्रसंग में थी और उसी के सात में रहना चाहती थी तो दोनों ने मिल करके चीज प्रान किया था teक है साथ में रहेंगे लेकिन उसका लड़की को तूम साथ में नहीं लाओगी और इसका कैना थो लड़की को साथ में के जाओंगे हो तूप है कर कि लड़की को दसने पया है लाल ट्रॉली वग में रखकर इंधा जा पिंख़क पीछे एक काली ग्राउंड है वहां पर उस किया और उसके अब में नीचे आ करके पूरा च्छत प्लस जो उसका फ्लोर था उसको अच्छे से साफ किया जा कि पूरे साख्ष मिटाए जा सके लेकिन एफसल के द्वारा उसमें वहां पर कई अलग-अलग जगह से ब्लेड स्पॉर्ट मिले हैं और उसके अलाबा जो च्छ यह अखेले मडर की थी इसने सनलिपता जब कांड की सुई कर की तो इसमें एक और चीज इसने सुई कर की कि यह क्राइम पेट्रोल देखती थी और क्राइम पेट्रोल में भी एक दू ऐसे एपीसोड आई थे जिसमें सेम इससारे का मैटर था तो उसी से प्रभावित हो करक इसको वो आइडिया आया था कि गला काटकर के और इसमें जो बैग में डाल देंगे ताकि कोई पैचान ली पाएगा कहा से किरफ्तारी कि रामपुरारी था ना से लड़का से कब से अटेच्मेंट था इसका पूश्पूश्पूश्य यह पिछले एक साल से लड़के के सा अब प्रेमी को भी टेच्टेंड नहीं किया है क्योंकि प्रेमी की हमें अभी तक मानें मुर्य का नहीं रही है प्रेमी के साथ बि leggy यह दोनों इसे लेकिन-चानको कर नो की वर्फ intervene की अ चैखर ने कर दो किया है और रूम से और पूरे फ्लैट से हम लोगों ने जगा जगा से ब्लेड स्पोर्ट को और अलग-अलग सेंपल्स को हम लोगों ने रिकवर किया है अपने सपनों के आशचा है को दे एक नई पहचान माभवानी डेकॉर प्राइवेट लिमिटेड के साथ जो है ऑथराइज दिस्ट्रिब्यूटर ओफ कजारिया देश की मिट्टी से बनी टाइल से देश को बनाते हैं और जहां मिलती है सभी प्रकार के इंडियन और इंपोर्टेट ग्रेनाई माबुल स कर दोशे जाएबुल सुष्ट ऑफड़ बनाते हैं कंपोर्टेश से देशी जाएबुल से टाएबुल झाल झाल